Hello guys, this is Prachi और आज मैं बात करने वाली हूँ 2020 में release Nobody Sleep in the Woods movie की। फ्रेंड्स, इस मूवी में एक बहुत ही अच्छा सीक्रेट मैसेज है और अगर आपको वो समझ में आता है तो मैं चाहूँगी कि आप उसे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं। और साथ ही ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है तो इसे अंत तक ज़रूर देखिएगा। So without wasting your more time let's start the video. So दोस्तों, मूवी की स्टार्टिंग होती है एक पोस्टमैन से जो कि फॉरेस्ट के पास बने एक पुराने से घर में लेटर डिलीवर करने के लिए जा रहा था और वहीं उस घर के अंदर एक लेडी म्यूजिक सुनते हुए ब्लड स्टेन क्लोथ को साफ कर रही थी कि वहीं वॉल पर एक ट्विंस की फोटोज भी लगी हुई थी। ये कौन है ये तो बस आपको थोड़ी ही देर में पता चल जाएगा। जब पोस्टमैन नॉक करता है तो वो लेडी गेट नहीं खोलती क्योंकि उसे म्यूजिक के कारण सुनाई नहीं देता और उसे घर के पीछे से बेसमेंट से कुछ अजीब किस्म की आवाजें सुनाई दे रही थी और वो जैसे ही उसे खोलता है गाइस वो दंग रह जाता है और वो पीछे मुड़ता है कि तभी वो अजीब सा दिखने वाला क्रिएचर उसे खींचकर अंदर ले जाता है। सो सीन अब यहाँ से शिफ्ट होता है और तीस साल बाद दिखाया जाता है कि उस फॉरेस्ट प्लेस को अब एक कैंप की तरह यूज किया जा रहा है, जो कि एक ऐसा कैंप था जहाँ पर इंटरनेट और मोबाइल से एडिक्टेड पचास बच्चे डिटॉक्स होने के लिए आए हुए थे, जिन्हें ग्रुप में बांटकर उन्हें एक एक गाइड प्रोवाइड भी किया गया था। वहीं कैंप मैनेजर बच्चों को समझाते हुए ये कह रहा था कि उन्हें इस कैंप को एक हॉलीडे की तरह ही ट्रीट करना चाहिए और नेचर को एंजॉय करते हुए न्यू न्यू फ्रेंड्स बनाने चाहिए। जहाँ वो उन्हें ये कह रहा था कि आप सोचो कि आप यहाँ पे इसलिए हो क्योंकि आप लोग मोबाइल, लैपटॉप और इंटरनेट के इतने ज्यादा एडिक्ट हो गए हो कि अब आप लोगों से ऑफलाइन रहा ही नहीं जाता है। सो अब आप लोगों के पास एक अच्छी अपॉर्चुनिटी है, आप यहाँ पे न्यू स्किल्स भी सीख सकते हैं। तो अब वो सारे बच्चों से उनके फ़ोन और टैबलेट्स ले लेते हैं और वो सबको काफ़ी ज़्यादा एनर्जी के साथ में कैंप में welcome करते हैं। लेकिन बच्चे काफ़ी डल फेसेस के साथ धीरे धीरे क्लैप कर रहे होते हैं और वहीं उस घर में अब तीस साल बाद वो लेडी काफ़ी ज़्यादा ओल्ड हो चुकी थी और उसने उस क्रिएचर के लिए एक हिरन का शिकार भी किया था। वो जैसे ही उसे बेसमेंट में फेंकने के लिए जाती है गाइस उसका पैर फिसल जाता है और वो खुद जाकर नीचे गिर जाती है और उसे मारकर वो क्रिएचर फाइनली पहली बार बेसमेंट से बाहर आता है, जो दिखने में बहुत ही ज्यादा भद्दा था। वहीं कैंप में बच्चे ट्रैकिंग के लिए रेडी हो रहे होते हैं, जहां जोइशा नाम की एक लड़की अपने हाथ पर लगी चोट को रुमाल से छुपा रही थी। वो हमेशा डिप्रेस रहती थी कि तभी एक लोकल प्रीस्ट वहां पे आता है और वो बच्चों के लिए प्रे करते हुए उनके फोन और लैपटॉप पे होली वाटर छिड़कते हुए उन्हें कहता है कि इंटरनेट और टेक्नोलॉजी बहुत ही ज्यादा खतरनाक है। जिसके बाद ईजा नाम की एक गाइड पांच बच्चों के एक ग्रुप को लीड कर रही होती है, जिसमें जोइशा, एनीलिया, बार्तेक, डैनियल और जूलिक नाम के पांच बच्चे थे जो कि अपना सामान लेकर तीन दिन के लिए ट्रैकिंग करने के लिए जा रहे थे कि तभी रास्ते में जाते हुए बार्तेक और डैनियल के बीच में थोड़ा सा झगड़ा हो जाता है, जिससे कि बार्तेक के पैर पे चोट लग जाती है, जहां जोइशा उसकी हेल्प करती है और जूलिक एक जगह पर बिना देखे ही पी करने लगता है कि तभी उसकी नजर एक हिरन पे पड़ती है जो कि मरा हुआ था और वो डरकर चिल्लाता है, जहां पर सब आकर देखते हैं और ईजा कहती है कि ये किसी जानवर का काम तो नहीं लगता कि तभी जुईशा को कुछ आवाजें सुनाई देती हैं और वो पेड़ की तरफ देखती है तो उसे डरावना अजीब सा हाथ दिखाई देता है। और फिर रात के टाइम पे गाइड ईजा उन सब की फाइल पढ़ रही होती है, जहां वो सबसे कैंप में आने का रीजन पूछती है क्योंकि ये एक ग्रुप थेरेपी कैंप था, जहां जूलिक ये बताता है कि वो पोलैंड में नंबर वन यूट्यूब गेमर था और उसके पास वन मिलियन सब्सक्राइबर भी थे और जिन्हें बनाने के लिए उसने काफी बार स्कूल बंक भी किया था और इसलिए उसके पेरेंट्स ने उसे इस कैंप में भेज दिया, जहां वो कोरिया में हो रही गेमिंग चैंपियनशिप में हिस्सा लेना चाहता था, लेकिन अब वो इस कैंप में है कि तभी एक जंगली लोमड़ी उनके टेंट के पास आती है जिसे वो जैसे तैसे करके वहां से भगा देते हैं। फिर वहीं आधी रात को डैनियल लेक के पास बैठकर सिगरेट पीने लगता है, जहां एनीलिया आती है और वो लोग सिगरेट शेयर करते हुए काफी सारी बातें करते हैं, जिसके कुछ देर बाद एनीलिया वहां पे उसे गुड नाइट बोलकर चली जाती है, जहां डैनियल अपना स्मार्टफोन निकालता है जिसे उसने सबसे छुपा कर रखा हुआ था। बट गाइस तभी वो अगली क्रिएचर वहां पे आता है और उसे पूरी तरह से मार देता है। फिर नेक्स्ट मॉर्निंग जोइशा अपने सपने से उठती है जिसमें वो अपनी फैमिली के साथ में काफी खुश थी। वो कहीं राइड पे कार से जा रहे थे, लेकिन उसकी मॉम के ग्रुप सेल्फी लेने के चक्कर में उनकी कार का बुरी तरह से एक्सीडेंट हो गया था। वहीं सब लोग ट्रैकिंग के लिए फिर से रेडी होते हैं, जहां डैनियल गायब था, जहां सब एलिनिया के बताने पे लेक की तरफ जाते हैं, जहां पर जोइशा को पेड़ पे एक ब्लड का मार्क दिखाई देता है। वो लोग उसे वहां पे काफी ढूंढते हैं लेकिन वो उन्हें नहीं मिलता। और फिर उसके बाद ईजा जूलेक्स और जोइशा के साथ में डैनियल को ढूंढने के लिए जाती है, जहां बार्थिक और एलिनिया टेंट के साइड पर ही बैठे हुए थे और ये तीनों डैनियल को ढूंढते हुए उस क्रिएचर के घर में पहुंच जाते हैं, जहां बहुत ज्यादा बदबू आ रही थी और वो जैसे ही बेसमेंट के अंदर जाते हैं उन्हें डैनियल की बॉडी दिखाई देती है। वो काफी ज्यादा बुरी हालत में थी कि तभी क्रिएचर वहाँ पे आ जाता है, जिसे देख के जूलिक बहुत घबरा जाता है, जहाँ ईजा उन दोनों बच्चों को विंडो से बाहर निकाल देती है और जब वो खुद निकलने के लिए जा रही होती है कि तभी डैनियल का फोन बजने लगता है और क्रिएचर नीचे आकर उसे बुरी तरह से मार देता है और ईजा का सर बाहर काट कर फेंक देता है। दोनों बच्चे ये सब देख के बहुत बुरी तरह से डर जाते हैं और वो वहाँ से भाग जाते हैं। वहीं टेंट साइड पर बार्थिक एलिनिया को बताता है कि वो एक गे है और पोलैंड में गे होना किसी श्राप से कम नहीं है। वो लोग गाइस बात कर ही रहे थे कि तभी क्रिएचर एलिनिया के सर पे बुरी तरह से एक रॉड घुसेड़ देता है और उसे वहीं पे मार देता है। बार्थिक ये सब देखकर बहुत बुरी तरह डर जाता है और वो वहां से भाग जाता है और एक लोकल चर्च में पहुंच जाता है और जहां वो उसी प्रीस्ट से मिलता है और उन्हें सारी बातें बताता है, लेकिन वो उस पर भरोसा नहीं करते और उसे बेहोश करके चेयर से बांध देते हैं। और जब उसे होश आता है तो वो उसे कहते हैं कि मैं तुम जैसे लोगों को बहुत अच्छे से जानता हूँ, तुम लास्ट ईयर भी आए थे और साथ ही वो ये भी कहता है कि तुम सोसाइटी पे कलंक हो। फ्रेंड्स, उस प्रीस्ट की बातों से साफ पता चल रहा था कि वो एक होमियोफोबिक है, जहां उससे चर्च के बाहर से कुछ अजीब सी आवाजें सुनाई देती हैं और प्रीस्ट बाहर जाकर देखता है तो वो क्रिएचर उसे बुरी तरह मारने लगता है और वो उसे उठाकर शेडिंग मशीन में शेड कर देता है, जिससे उसकी बहुत ही बुरी तरह से मौत हो जाती है। वहीं चर्च के अंदर बार्थिक जैसे तैसे खुद को फ्री करता है और कन्फेशन बॉक्स में जाकर छुप जाता है। वहीं दूसरी तरफ जोइशा और जूलेक भागते हुए एक अनजान आदमी के घर में जाते हैं, जो कि गाइस कोई और नहीं बल्कि वही पोस्टमैन था जिसे हमने 30 साल पहले मूवी की स्टार्टिंग में देखा था। वो लोग उससे वहां जाके हेल्प मांगते हैं, जहां वो उन्हें उस क्रिएचर की स्टोरी सुनाता है और ये कहता है कि बहुत साल पहले एक लेडी अपने ट्विन बेटों के साथ इस घर में रहती थी, जहां एक दिन स्पेस से एक मेट्योर इस फॉरेस्ट में गिरा, जहां उसे स्टोन समझ के वो दोनों ट्विन बच्चे उठाकर अपने घर में ले आए थे और रात को सोते टाइम उन्होंने अपने बेड के नीचे उसे रख लिया था। रात के टाइम उसमें से एक अजीब सा ब्लैक कलर का लिक्विड निकला, जिससे कि वो दोनों बच्चे म्यूटेड हो गए और वो एक अजीब से ही अगली बीस्ट में बदल गए और उन्होंने अपने पालतू कुत्ते को भी मार के खा लिया। नेक्स्ट डे जब उनकी मॉम ने उन्हें देखा तो वो बहुत ज्यादा डर गई और उन्होंने उन दोनों को हमेशा के लिए ही बेसमेंट में बंद कर दिया, जहां सालों तक वो उसी बेसमेंट में अपने दोनों बच्चों को खाना देती रही और लगता है कि अब वो भी उनका शिकार हो गई हैं। सो अब स्टोरी सुनने के बाद ये दोनों बच्चे डिसाइड करते हैं कि उन्हें हर हाल में डैनियल का फोन चाहिए होगा ताकि वो बाहर लोगों से कांटेक्ट कर सके, लेकिन उसके लिए तो उन्हें उस क्रिएचर के घर में जाना होगा और वो उसके घर में जाने लगते हैं। जहाँ घर के बाहर पहुंचकर जोशा जूले को अपना नाइफ देती है और उसे घर के बाहर नजर रखने के लिए कहती है और खुद बेसमेंट के अंदर जाती है फोन लेने के लिए, जहाँ उसे फोन भी मिल जाता है और वो जैसे ही फोन लेकर भाग रही होती है गाइस वो क्रिएचर वहाँ पे आ जाता है और उसे पकड़ कर किस करने लग जाता है, जहाँ जूले पीछे से आता है और उस पे वार करता है, लेकिन क्रिएचर को बहुत गुस्सा आता है और वो उल्टा ही जूले को बुरी तरह से मार देता है। जहाँ इस फाइटिंग के बीच जोशा को भी चोट लग गई थी, वो बेहोश हो गई थी और उसे फिर से वही सपना आता है जिसमें उस एक्सीडेंट के बाद उसके फादर बच गए थे। जहाँ जोशा अपने फादर को तड़पते हुए देख तो रही थी लेकिन वो उनकी हेल्प नहीं कर पा रही थी। जैसे ही उसे बेसमेंट में होश आता है वो देखती है कि जूलेक्स तड़पते हुए बुरी तरह से मर रहा है और वो अपना नाइफ निकालने के लिए उसे कह रहा है ताकि वो इजिली मर सके और वहाँ पे वो रोते हुए उसके पेट से नाइफ निकाल देती है, जहाँ पे जूलेक्स मर जाता है। जहाँ जोशा को उस क्रिएचर ने चेन से बांध दिया था क्योंकि वो ऑब्वियसली उसके साथ में रहना चाहता था और वो उस नाइफ से उस चेन को तोड़ देती है, जहाँ वो भागने की तो सोचती है लेकिन तभी उसे कुछ याद आता है और दोस्तों आपको भी याद होगा कि उसके हाथ में चोट लगी थी जिसपे उसने रुमाल बांध रखा था फ्रेंड्स, यहाँ पे हुआ ये था कि उस एक्सीडेंट के बाद में वो बहुत ही ज़्यादा डिप्रेशन में चली गई थी, यहाँ तक कि उसने सुसाइड भी अटेम्प्ट किया था और उसे उसके इस गिल्ट से निकालने के लिए ही इस कैंप में भेजा गया था, जहाँ वो हिम्मत करके उठती है और वहाँ पे पड़ी एक बड़ी सी जिक्सो को उठाती है और धीरे धीरे करके बेसमेंट से बाहर आती है, जहाँ पे वो क्रिएचर सो रहा था, जहाँ वो उस बिक्सो से उस क्रिएचर को बुरी तरह से वार करते हुए मार देती है। वहीं उस पोस्टमैन के घर के बाहर उसे आहट होती है और वो उसे क्रिएचर समझ के उसे मार देता है गोली से। जहाँ वो जाके देखता है तो वो क्रिएचर नहीं था बल्कि बार्तिक था, जो कि चर्च से जैसे तैसे करके बच के वहाँ पे आया था, लेकिन अब वो गोली लगने से बुरी तरह से मर जाता है। सो वहीं दूसरी तरफ एक पेट्रोलियम पुलिस अपनी गाड़ी से सड़क पे जा रहा था, जहाँ भागते हुए जोइशा आती है और उसकी गाड़ी रोककर उसे सारी सच्चाई बताती है, जिसे वो अपनी गाड़ी में बैठाकर लेकर जाने लग जाता है। जहाँ वो उसे कैंप में छोड़ने के लिए जा ही रहा होता है, लेकिन रास्ते में दूसरा वाला ट्विन क्रिएचर पड़ा हुआ था, जिसे देखकर वो गाड़ी रोकता है और उसकी हेल्प करने के लिए जाता है। जोइशा उसे चिल्लाकर जाने के लिए मना करती है, लेकिन वो नहीं सुन पाता और वो जैसे ही इस क्रिएचर के पास पहुंचता है गाइस वो उसके भी टुकड़े टुकड़े करके बहुत ही बुरी तरह से पुलिस ऑफिसर को मार देता है। जहां जोइशा बहुत ही बुरी तरह से डर जाती है और वो खुद कार ड्राइव करके उस क्रिएचर पे बार बार गाड़ी चलाकर उसे फाइनली मार देती है और फाइनली वो वहां से निकल भी जाती है। वहीं दूसरी तरफ दो ड्रंकर दिखाए जाते हैं जो कि उसी फॉरेस्ट में हिटलर का बर्थडे सेलिब्रेट कर रहे थे, जहां वो उस क्रिएचर के सामने आते हैं एंड गाइस वो क्रिएचर फिर से जिंदा हो जाता है और यही इस मूवी का दी एंड भी हो जाता है। तो अब आप मुझे कमेंट करके बताइएगा कि वो सीक्रेट मैसेज क्या है जिसके बारे में मैंने मूवी के स्टार्टिंग में बात की थी, और अगर आपको वो समझ में आया तो प्लीज कमेंट जरूर कीजिएगा। तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।